Hello friends, आज मैं share करने जा रही हूँ village style में Desi mashroom, जिसे हम झारखंड में छाता खोखड़ी भी कहते हैं। तो आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, recipe थोड़ी भी यूजफुल लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, मेरी इस छोटी सी फैमिली का हिस्सा बने। तो चलिए साथ मिलकर बनाते हैं। इसके लिए मैंने 500 ग्राम Desi mashroom लिया है। अब एक बड़ा सा बर्तन में पानी डाल मशरूम को हम बहुत अच्छे से साफ़ करेंगे, क्योंकि ये Desi mashroom है तो इसमें बहुत सारी मिट्टी लगी होती है। तो friends, इसलिए हमें इसे तीन से चार बार साफ़ पानी से धोने धो लेंगे। तो इसे अच्छे से धोने के बाद हम इसे, तो आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब इसे हम छोटे-छोटे इस तरह से पीसेस में हम तोड़ लेंगे। ये बहुत नाजुक होते हैं तो इसलिए हमें चाकू की आवश्यकता नहीं है, ये हाथों से टूट जाएंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने सभी मशरूमों को इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। अब तैयार करते हैं इसके मसाले। इसके लिए मैंने 10 से 12 लहसुन की कलियां लिए हैं। थोड़ा सा गरम खड़ा गरम मसाला है जिसमें एक दालचीनी, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, चार लौंग और दो सूखी लाल मिर्च, दो हरी मिर्च, 10 से 12 काली मिर्च, आधी छोटी चम्मच जीरा। इन सबको हम जार में डाल फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब चलते हैं गैस की तरफ। कढ़ाई गर्म हो गई है तो इसमें हम दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। आप जो भी तेल इस्तेमाल करते हैं खाने में उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल गर्म हो गया है, अब ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा, दो तेज़पत्ता चटक जाए फिर हम ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज बारीक कटा हुआ। इन्हें हम अच्छे से भून लेंगे। प्याज को हम तब तक भूनेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए या सुनहरा ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं प्याज का कलर थोड़ा-थोड़ा चेंज हो रहा है। इसे हम थोड़े टाइम के लिए और भून लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने मसाले पीसी हुई थी, उसे डालकर इसे हम एक से दो मिनट तक भून लेंगे। मसालों को भूनने के बाद हम ऐड करेंगे कुछ सूखे मसाले, जैसे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब इन्हें हम मसालों को हम अच्छे से भूनेंगे। friends, आप चाहो तो यहाँ टमाटर भी ऐड कर सकते हो, मैंने टमाटर के बिना ही इसे बनाया है। इन मसालों को हमें लो फ्लेम में तीन से चार मिनट तक पका लेंगे। इन्हें हम तब तक भूनना है जब तक मसाले से अच्छी खुशबू ना आने लगे। अब हम थोड़ा पानी ऐड करेंगे ताकि मसाले अच्छे से भून जाए और ये जले भी ना।
फ्रेंड्स, आप मसाले कम या ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मसाले अच्छे से भून गए हैं, ये ऑयल भी छोड़ चुका है। अब हम ऐड करेंगे मशरूम। फ्रेंड्स, मैंने मशरूम में आधी छोटी चम्मच हल्दी डाल इसे अच्छे से मिला लिया था। अब हम इन्हें मसा मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। मसालों से हमें अच्छे से मिलाने के बाद इसे हम ढककर तीन से चार मिनट तक पकाएँगे। फ्रेंड्स, ये बहुत टेस्टी लगता है, एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। इसके आगे चिकन मटन भी फीका है। फ्रेंड्स, हम इसमें पानी ऐड नहीं करेंगे। जैसे जैसे ये मशरूम पकेंगे ये पानी छोड़ेंगे, उसी से ये पककर तैयार हो जाएँगे। तो आप देख सकते हैं मशरूम की क्वांटिटी पहले से कम हो गई है। इन्हें हम ढककर और दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। तो तैयार हो गई हमारी देसी स्टाइल में मशरूम। फ्रेंड्स, आप चाहो तो इसमें धनिया पत्ता से भी गार्निश कर सकते हो, पर ये बिना धनिया पत्ता के भी बहुत टेस्टी लगेंगे। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर करें। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।